लोग हैं उसके जैश्पर्ट लोग हैं उसके बहुत लंबी चर्चा हुई है प्रोडॉक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कंपनियां कि मदद ली जा रही है हम सवगभाग्य साली है कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईयब बनाता है इसके साथ ही अस्पतालों में बेड़ की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है कुछ फेहरों में ज्यादा निमांड को देखते हुए विशेश और विशाज कोविड होस्पिटल बनाए जा रहे हैं पिछले वर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्षिस के लिए काम शुरू कर दिया था हमारे वैज्यानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाश्यों के लिए वैक्षिन्स विख्षित किये हैं आज दुनिया की सबसे सस्ती वैक्षिन भारत में है भारत की कोल्चेन व्यवस्ता के अनुकुल वैक्षिन हमारे पास हैं है इस प्रयास में हमारे प्रइवेट सेक्टर ने इनोवेशन और एंट्रप्राइज की भावना का बेहत्रीं प्रदörशन किया है वैक्सिन्स की एप्रूवल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रैक पर रखने के साथ ही सभी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है यह एक टीम एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वैक्षिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभियान शुरू कर पाया टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोड दिया गया कि जादा से जादा खेत्रों तक जरुरत मन लोगों तक वैक्षिन पहुँचे दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले 10 करोड फिर 11 करोड और 12 करोड वैक्षिन डोस दिये गए आज कोरोना से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वर्कर्स फ्रंट लाइन कोरोना वारियर्स और सीनियर स्टिजन्स के एक बड़े हिस्से को कि वैक्षिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है कि एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्षिनेट किया जा सकेगा अब भारत में जो वैक्षिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीधे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा कि इस बीच गरीबों बुजर्गों नीबने मद्यमबर के लोग मद्यमबर के लोग 45 वर्च की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वैक्षिन कारकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा कि मुप्त वैक्सिल मिलती रहेगी जिसका फायदा जैसा मैंने कहा हमारे गरीब परिवार हो हमारे मद्यमबर के परिवार हो उनका लाग उठा सकेंगे साथियों हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए है और जीवन बचाने के लिए तो है ही प्रयास से भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिवी का कम से कम प्रभावितों प्रयास का तरीका यहीं रखा जाए वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्क फोर्स है उसे तेजी से वैक्सिन उप्लब्द होगी राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी मेरा राज्य प्रशासन से आग्रह है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाएं रखे उनसे आग्रह करे कि वो जहां है वही रहे राज्यों द्वारा दिया गया यह भरोसा उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जिस शहर में है वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा साथ्यों पिछली बार जो परिस्थितियां थी वो अभी से काफी बिन थी तब हमारे पास इस वैस्विक महामारी से लड़ने के लिए कोरोना स्पेसिफिक मेडिकल मेडिकल इंफा सक्टर नहीं था आप याद करिए देश की क्या स्थिति थी कोरोना टेस्टिंग के लिए परियाप्त लैब नहीं पी-पी-ई का कोई प्रोड़क्शन नहीं हमारे पास इस विमारी के ट्रिक्मेंट के लिए कोई खात जानकारी भी नहीं लेकिन बहुत ही कम समय में हमने इन चीजों में सुधार किया आज हमारे डॉक्टरों ने कोरोना के इलाज की बहुत ही अच्छी एक्सपरटीज हासिल कर ली है वो जादा से जादा जीवन बचा रहे हैं आज हमारे पास बड़ी मात्रा में पीपीई कीट्स हैं लैप्स का बढ़ा नेटवर्क है और हम लोग टेस्टिंग की सुविदा को निरंतर बढ़ा रहे हैं साथ्यों देश ने कोरोना के खिला अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धायरिय से लड़ाई लड़ी है आप सभी को सभी देश वास्यों को ही जाता है अनुशाचन और धैरिय के साथ कोरोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं मुझे विश्वास है जन भागिदारी की ताकत से हम कोरोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग कई सामाजिक सवस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुंचाने में दिन राज जुटे हैं दवाई पहुंचाना हो खाने या रहने की व्यवस्ता करनी हो लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं मैं इन सभी के सेवा भाव को आदर पुर्वक नमन करता हूं और देश्वास्यों से अपील करता हूं कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देश्वासी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुंचाने समाज के पुर्शार और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे मेरा युवा साथ्यों से अनुरोध है वो अपनी सोसाइटी में महले में एपार्टमेंट में छोटी-छोटी कमीटियां बनाकर कोवीड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें कि हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेन्मेंट जोन लगाने की जरूर पड़ेगी और लॉकडाउन का तो सवाल ही नहीं उड़ता है आवस्ता है नहीं पड़ेगी कि स्वच्छता अभियान के समय देश में जागरुपता फैलाने लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद कि दी छोटे-छोटे बाल पाट की साथ की आट की दस्वी में पढ़ने वाले उन्होंने घर के लोगों को समझाया था मनाया था उन्होंने बड़ों को भी का संदेश दिया था आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तोर पर कहना चाहता हुआ है मेरे बाल मित्र गर में ऐसा माहौल बनाएं कि बीना काम बीना कारां गर के लोग गर से बाहर न निकले आपकी जीत बहुत बड़ा प्रणा बला सकती है प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रातना है कि ऐसे संकट की घड़ी में वो लोगों को सतर्क और जागरुक करने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं उसे और बढ़ाएं इसके साथ ही इसके लिए भी काम करें कि डर का माहोर कम हो सके लोग अफ़ा और प्रह्म में ना आएं साथियों आज की स्थिती में हमें देश को लॉग डाउन से बचाना है मैं राज्यों से भी अनुरोद करूंगा कि वो लॉग डाउन को अंतिम विकल्प के रुप में ही इस्तिमाल करें लॉग डाउन से बचले की भरपूर कोशिश करनी है और माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर ही ध्यान केंद्रिक करना है हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे और देश्वास्यों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे साथियों आज नवरात्री का आखरी दिन है कल राम नौमी है और मर्यादा पुर्षोत्तम स्री राम का हम सभी को यही संदेश है कि हम मर्यादाओं का पालन करें कोरोना के इस संकटकाल में कोरोना के बचले के जो भी उपाए रुपिया करके उनका पालन शत प्रतिशत करिए